दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैटर के ऊपर और ये बहुत सीरियस भी है। सो, पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो Google Play store से बहुत सारे 3rd party apps अपने मोबाइल पे डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं। इसमें से कुछ कीबोर्ड वाला ऐप्स रहता है जिसमें आपका बहुत सारे इमोजीज होते हैं, टेक्स्ट वगैरह बहुत सारे स्टाइलिश होते हैं। और फोटो एडिटिंग वाला जो ऐप्स है वो तो बहुत लोग यूज़ करते हैं, स्पेशली गर्ल्स जो है वो बहुत ही यूज़ करते हैं। तो दोस्तों बात यह है कि ये जो apps है, क्या ये ऐप सिक्योर है? आप जो डाउनलोड करते हैं, काम करते हैं, इसमें बहुत सारा परमिशंस आपसे मांगते हैं, तो आप क्या करते हैं, बिना पढ़े बिना जाने आप उसको एक्सेप्ट एक्सेप्ट करते जाते हैं। तो यहाँ तक तो ठीक है। पहले एक थोड़ा सा बात कर लेते हैं। सोचिए आप रात को अपना एक सेल्फी खींचे, एक मस्त photo editing app Google Play store से डाउनलोड किया, उसमें अपना फोटो एडिटिंग किया, करके फेसबुक में अपलोड कर दिए, ठीक है। और उसके बाद अपना जो बहुत अच्छा वाला कीबोर्ड होता है Google Play store से, जिसमें स्टाइलिश फॉन्ट रहता है, बहुत सारे इमोजीज रहते हैं, ऐसा कुछ है। तो इसमें जो है, इसमें आप अपने दोस्तों के साथ चैटिंग कर रहे हैं, इमोजीज शेयर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया है, करके रात को सो गए। सुबह जब उठे तब आपके मोबाइल, हम लोग क्या करते हैं, सुबह उठ के मोबाइल चेक करते हैं कि हाँ मोबाइल पे क्या मेरा दोस्त कोई मैसेज भेजा है कि नहीं, क्या क्या आया है वगैरह वगैरह देखते हैं। तो दोस्तों मोबाइल जब आप चेक कर रहे हैं सुबह उठ के, देख रहे हैं आपके मोबाइल पे एक मैसेज आया हुआ है, your account is debited by something amount, और भैया डेट जो है वो कल रात का है। तो आप तो भैया सोच में पड़ गए, हम तो कल रात को सो रहे थे, तो ये अकाउंट से पैसा डेबिट कहाँ पे हो गया? दोस्तों आप जो है, आप कल रात को ही परमिशन दे दिए थे उनको कि हाँ भैया मेरा ये यूजर है, ये पासवर्ड है, ये मेरा पर्सनल डेटा है, आप लोग ले लो। तो वो लोग को तो खुला तिजोरी मिल गया, वो लोग चोरी कर लिए। तो आज का जो दोस्तों ये वीडियो मैं बना रहा हूं, इसी मैटर के ऊपर बना रहा हूं और बहुत ही सीरियस मैटर है, क्योंकि गूगल ने अपने Play store से फिर से निकाल दिया है 17 apps को, जो apps आपका पर्सनल डेटा वगैरह बहुत कुछ चोरी करता था इलीगल तरीके से। तो दोस्तों इस video में मैं आपको बताने वाला हूं ये जो apps है ये कौन सा वाला apps है, ये क्या करता था आपके मोबाइल पे, कौन सा वाला वायरस या जो भी मेलवेयर है डालता था आपके मोबाइल पे, एप्लीकेशन का नाम क्या है, क्या आपके मोबाइल पे वो एप्लीकेशन है। अगर इस video me मैं ये पूरा एप्लीकेशन का नाम भी बताने वाला हूं। अगर आपके मोबाइल पर रहता है तो तुरंत इस एप्लीकेशन को रिमूव कर दीजिए, डिलीट कर दीजिए। इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा क्योंकि इसमें हर एक इंफॉर्मेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं मेरा technical YouTube channel techno city. दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा क्योंकि ऐसे टेक्नोलॉजी वीडियोस मैं आपके लिए रोजाना बनाते रहता हूं। दोस्तों, जैसे कि मैंने बोला कि गूगल ने अपने Play store से निकाल दिया सत्रह मोबाइल एप्लीकेशंस को। तो दोस्तों, ये एप्लीकेशंस क्या करता था, ये एप्लीकेशन एक मेलवेयर जो है जिसका नाम है जोकर, joker malware जो है वो आपके मोबाइल पे इंस्टॉल कर देता था। आपके मोबाइल पे आप बिना परमिशन लिए, बिना कुछ आपके मोबाइल पे ये जो मेलवेयर है इस मेलवेयर को आपके मोबाइल पे घुसा देता था। तो दोस्तों, आपको तो ऐसे, आप तो कोई भी बंदा जो है वो मोबाइल के ऊपर इतना एक्सपर्ट नहीं है कि कोई मेलवेयर आ जाएगा तो उसको पता लग जाएगा। तो दोस्तों, फिलहाल जो है आपके मोबाइल पे इस एप्लीकेशन के चलते एक मेलवेयर आ गया। अभी ये मेलवेयर आने के बाद आपके मोबाइल पे क्या-क्या होगा, क्या-क्या नहीं होगा, ये मैं अभी बताने वाला हूं। दोस्तों, ये जो मोबाइल ऐप है ये बेसिकली तीन तरह का ऐप जो है वो आप इंस्टॉल करने से ये होता था। जो सत्रह apps है उसमें से कुछ apps है जो कि स्कैनर वाला apps है, कुछ apps है जो मैसेजिंग apps है, कुछ apps है जो फोटो एडिटिंग वाला ऐप है। दोस्तों, टेंशन वाला बात यह है कि ये apps जो है, ये apps ऑलरेडी एक लाख बीस हजार बार डाउनलोड हो चुका है इंडिया में। तो किसके मोबाइल पे है, किसके मोबाइल पे नहीं है, ये मालूम करना बहुत ही टेंशन का बात है। तो और गूगल से कोई ऐसा नोटिफिकेशन भी मोबाइल पे नहीं आ रहा है कि हाँ भैया ये एप्लीकेशन को हमने डिलीट कर दिया, आप भी डिलीट कर दीजिए। तो ये आपको खुद के मोबाइल पे खुद से चेक करना है कि हाँ ये एप्लीकेशन मेरे मोबाइल पे है कि नहीं। जब मैं पूरा लिस्ट बताऊंगा तब आप चेक कर लीजिएगा। तो दोस्तों, ये एप्लीकेशंस जो है वो करता क्या था, वो एक्चुअली ये पहले जैसे मैं नाम बताया ये joker malware था। ये यूजर्स जो है, यूजर्स के बिना परमिशन लिए उन मतलब उन उनसे कोई भी आ, जैसे एक्सेप्ट एक्सेप्ट परमिशन लिया जाता है वैसा कुछ परमिशन नहीं है। आपके परमिशन के बिना आपके मोबाइल पे प्रीमियम वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल जो है डब्ल्यू ए पी, वो डब्ल्यू ए पी का जो सर्विस है वो आपको उसमें आपको साइन अप करवा देता था। तो इसमें साइन अप करने से क्या होता है, आप अपना जो डेटा है जो वगैरह है सब आप उनको लेने का परमिशन दे दिए, तो वो लोग आपके मोबाइल से जो डेटा वो चोरी कर लेता था। अब बात है कि क्या-क्या डेटा चोरी करता था। डेटा चोरी करता था एसएमएस वगैरह, एसएमएस वगैरह जो private SMS, banking SMS जो भी था आपके मोबाइल से, वो एसएमएस एक तीसरे आदमी के हाथ में चला गया।
तो और है जो कॉन्टैक्ट लिस्ट है आपका, वो चोरी कर लिया। सोचिए उसमें आपका बहुत सारा इंपॉर्टेंट नंबर रह सकता है, तो वो नंबर जो है वो, वो नंबर भी उन लोगों के हाथ में चला गया। दूसरा बार उस नंबर पे वो लोग अपना एसएमएस वगैरह बहुत कुछ भेज सकते हैं। मतलब कि आप जो एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं मोबाइल डाउनलोड करके Play store से, उसके चलते दूसरे का जो नंबर है वो भी लीक हो गया और उनका जो नंबर है उनके मोबाइल पे भी गलत गलत एसएमएस आ सकता है। तो ये तीसरा बात है। और जो है इस ये चोरी करता था आपका जो यूजर आईडी है, पासवर्ड है, बैंकिंग details वगैरह जो भी आप अपने मोबाइल पे सेव करके रखते थे वो पूरा का पूरा ये एप्लीकेशंस चोरी करता था। तो दोस्तों इसीलिए मैं जो पहले एक स्टोरी बोला छोटा सा, उसमें मैं यही बोला कि रात को आप एप्लीकेशन डाउनलोड किए, अपना एक मस्त फोटो एडिटिंग किए और मस्त फेसबुक में डाल के सो गए। सुबह उठ के जब देखे आपके मोबाइल से पैसा गायब। तो कि, ये किस लिए कि आप रात को जब वो एप्लीकेशन फोटो एडिटिंग वाला एप्लीकेशन डाउनलोड किए, उसमें जब आप इंस्टॉल किए, इंस्टॉल करने के बाद आप आपसे परमिशन मांग रहा था, एक्सेप्ट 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 आप कर दिए। तो एक्सेप्ट करने के बाद वो तो एक्टिवेट हो गया आपके मोबाइल पे। फिर आप अपना फोटो जो है वो एडिटिंग करके फेसबुक में डाल के सो गए। सोने के बाद आपका तो मोबाइल मतलब कि स्लीप मोड पे चला गया, पर वो एप्लीकेशन नहीं, एप्लीकेशन अपना काम कर रहा था। तो वो आपके मोबाइल से जो एसएमएस है वो एक्टिवेट कर लिया, तो बैंकिंग में कोई स्ट्रोक किया, वहां से कोई जो ओटीपी है वो आ गया, आप मैसेज ऑलरेडी उनके हाथों में है तो ओटीपी भी उनके हाथों में चला गया और आपके बैंक से पैसा निकल गया। तो दोस्तों ये बहुत ही सेंसिटिव बात है, इसमें बहुत ही सिक्योर रहना जरूरी है। तो अब तो दोस्तों अभी फिलहाल उन apps के बारे में बात कर लेते हैं। apps जो है दोस्तों, ये apps को गूगल ने नहीं पकड़ा है, ये apps जो है इस apps को पकड़ा है जिस्केलर लैब्स ने, जिस्केलर थ्रिलर लैब्स ने। ये, ये जो 17 apps है, इन apps को स्पॉट किया और स्पॉट करने के बाद गूगल को नोटिफाई किया। तो गूगल ने क्या किया, अपना जो Play store वाले बंदे उनसे कहा कि ये apps को तुरंत निकल बाहर करने के लिए। तो Play store वाले इस एप्लीकेशन को तुरंत रिमूव कर दिए Play store से। तो ये 17 apps जो है, ये apps फिलहाल Google Play store में अभी नहीं है, पर आपके मोबाइल पे हो सकता है। तो ये apps एक्चुअली डिजाइन किया गया है चोरी के लिए। मेरे पास दोस्तों ये लिस्ट है जिसमें ये 17 apps जो है इसका पूरा का पूरा नाम यहाँ पे मैं लिस्ट करके रखा हुआ हूँ आपको बताने के लिए। तो ये apps अगर आपके मोबाइल पे होता है तो तुरंत इस apps को डिलीट कर दीजिए, रिमूव कर दीजिए। तो नाम जो है इस एप्लीकेशंस का, पहला है ऑल Good PDF Scanner, दूसरा है Mint Leaf Message जो कि Private Message का कुछ एप्लीकेशन होगा, Unique Keyboard, इसमें आपको मिल जाता है Fancy Fonts और फ्री इमोजी। दोस्तों free fonts, fancy fonts, free emoji, इनसे मत भूलिएगा। आपको जितना फ्री में मिल रहा है उससे कहीं ज़्यादा डेटा आपका अपने मोबाइल से चोरी हो रहा है। तो ऐसे फ्री ऐप से दूर रहिए। अगर आपको इंस्टॉल करना है तो टर्म्स एंड कंडीशंस देखिए, उसका review देखिए, फिर अपने मोबाइल पे इंस्टॉल कीजिए। मैं बार-बार बोलता हूं कि अपने मोबाइल पे कोई भी 3rd party apps install करने से पहले उसको अच्छे से जांच लीजिए, परख लीजिए। उसके बाद जो है वो Tangram app lock, direct messenger, private SMS, one sentence translator. दोस्तों ये जो वन सेंटेंस Translator जो है ये बहुत लोग यूज करते हैं, क्योंकि एक सेंटेंस लिख दिया उसको उसका ट्रांसलेट ऑटोमेटिकली हो गया इस ऐप में, तो ब-, बहुत यूजफुल होता है। पर यूजफुल है एक्चुअली ये, पर इसके पीछे जो काम चलता है वो तो यूजफुल नहीं है ना, तो चेक करना जरूरी है। इसके बाद आता है Style Photo Collage. हम लोग जैसे फेसबुक में डालते हैं ज़्यादातर छोटा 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 फोटो एक साथ में करके एक कोलाज बना के फेसबुक में डाल दिया अपने दोस्त के साथ, तो वो ऐप है ये। पर इस ऐसा apps कोई अगर आपके मोबाइल पे रहता है, ये ऐप तो छोड़ ही दीजिए, दूसरा कोई ऐप भी रहता है तो उसको भी आप चेक कर लीजिए ऐप स्टोर में जाके इसका details और review भी। Meticulous Scanner, Desire Translate, Talent Photo Editor, Blur focus. दोस्तों अभी मोबाइल का जो मेन कैमरा आता है, रियर कैमरा आता है, उसमें ऑलरेडी Blur focus वाला दिया रहता है, तो ये जो अलग से थर्ड पार्टी वाला जो ब्लर एप्लीकेशन है मोबाइल फोटो का, कैमरे का, तो वो क्यों डाउनलोड करना दोस्तों। अभी फिलहाल जो मोबाइल पे कैमरा आ रहा है, हर एक मोबाइल पे ब्लर का फैसिलिटी दिया हुआ है, बैकग्राउंड ब्लर हो जाता है। इसके बाद आता है care message, part message, paper document scanner. जैसे ये मेरा पेपर है, इसका जो डॉक्यूमेंट है वो मैं स्कैन कर सकता हूं इस एप्लीकेशन के जरिए। ब्लू स्कैनर, और लास्ट में आता है हमिंग बर्ड पीडीएफ कन्वर्टर। इसमें ये एप्लीकेशन क्या काम करता था, फोटो जो है आपका, आपके मोबाइल पे सोचिए कोई फोटो है, इसको ये पीडीएफ में कन्वर्ट कर देता था। तो अगर आपको कोई फोटो प्रिंट करवाना हो, कोई कुछ करवाना हो, तो पीडीएफ में ट्रांसफर करके ये फोटो आप कहीं पे भी किसी लैब में भेज सकते थे। तो दोस्तों ये जो 17 ऐप मैं आपको बताया, ये 17 apps जो है वो बहुत ही डेंजरस ऐप है दोस्तों। तो अगर आपके मोबाइल पे ये apps ऑलरेडी है तो चेक कर लीजिए और अगर है तो इसको तुरंत रिमूव कर दीजिए। दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन का पूरा का पूरा नेम मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आप अगर वीडियो में देख के समझ नहीं पा रहे होंगे तो वहां से आप देख के अपना एप्लीकेशन को रिमूव कीजिए अगर आपके मोबाइल पे है तो। दोस्तों यही था आज का वीडियो। आशा करता हूँ इस वीडियो में मैं आपको बहुत सारा इंफॉर्मेशन दे चुका हूँ ऑलरेडी, और ये बहुत ही सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है। तो आप जैसे मैं बताया कि कोई भी एप्लीकेशन अपने मोबाइल पे डाउनलोड करने से पहले प्लीज़ उसको चेक कर लीजिए और उसका review तो पक्का चेक कीजिए। तो यही था आज का वीडियो। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए ये जो सिक्योर वाला वीडियो है जो भी है वो मैं आपके लिए बनाता रहता हूं हर वक्त। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं चलता हूं, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्ते।